प्रश्न 1, total station का मुख्य कार्य क्या है? ए. मापन करना, बी. चित्र बनाना, सी. डेटा संग्रह करना, डी. उपरोक्त सभी। उत्तर डी. उपरोक्त सभी। प्रश्न 2, total station में कौन सा सेंसिंग उपकरण होता है? A. Thermometer, B. Laser, C. Barometer, D. Audio recorder. Uttar B. Laser. प्रश्न 3, total station का उपयोग किस प्रकार के सर्वे में किया जाता है? ए. भूवैज्ञानिक सर्वे, बी. स्थलीय सर्वे, सी. समुद्री सर्वे, डी. एयर सर्वे। उत्तर बी. स्थलीय सर्वे। प्रश्न 4, total station का डेटा संग्रहित करने वाला माध्यम क्या होता है? ए. कागज, B. Computer, C. USB drive, D. Memory card. Uttar D. Memory card. प्रश्न 5, total station में कोण मापन के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? ए. ट्रांसिट तकनीक, बी. जीपीएस तकनीक, सी. रडार तकनीक, डी. माइक्रोवेव तकनीक। उत्तर ए. ट्रांसिट तकनीक। प्रश्न 6, total station का पूर्ण रूप क्या है? A. Total survey station, B. Total station, C. Total measurement station, D. None of the above. Uttar B. Total station. प्रश्न 7, total station का सामान्य उपयोग क्या है? ए. भूमि सीमांकन, बी. इमारतों का डिजाइन, सी. सड़क निर्माण, डी. उपरोक्त सभी। उत्तर डी. उपरोक्त सभी। प्रश्न 8, total station से मापने में कौन सी इकाई का प्रयोग होता है? A. Metre, B. Kilometre, C. Centimetre, D. उपरोक्त सभी। उत्तर डी. उपरोक्त सभी। प्रश्न 9, total station का उपयोग सबसे अधिक किस क्षेत्र में होता है? ए. कृषि, बी. निर्माण, सी. विज्ञान, डी. चिकित्सा। उत्तर बी. निर्माण। प्रश्न 10, total station में कोण मापन के लिए कौन सी इकाई प्रयोग होती है? A. Degree, B. Radian, C. Grade, D. उपरोक्त सभी। उत्तर डी. उपरोक्त सभी। प्रश्न 11, total station की सटीकता किस पर निर्भर करती है? ए. ऑपरेटर कौशल, बी. वातावरण, सी. उपकरण की गुणवत्ता, डी. उपरोक्त सभी। उत्तर डी. उपरोक्त सभी। प्रश्न 12, total station में डेटा को स्टोर करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? A. Recording, B. Data logging, C. Storage, D. सहेजना। उत्तर बी. Data logging. प्रश्न 13, total station का पहला उपयोग कब हुआ था? ए. 1960 के दशक में, बी. 1970 के दशक में, सी. 1980 के दशक में, डी. 1990 के दशक में। उत्तर बी. 1970 के दशक में। प्रश्न 14, total station में दूरी मापन के लिए कौन सा सिद्धांत प्रयोग किया जाता है? ए. ट्राइगोनोमेट्री, बी. पाइथागोरस का सिद्धांत, सी. हिप्पोक्रेटिस का सिद्धांत, डी. अपोलोनियन सिद्धांत। उत्तर बी. पाइथागोरस का सिद्धांत। प्रश्न 15, total station में आमतौर पर कितने प्रकार के माप होते हैं? ए. 1, बी. 2, सी. 3, डी. 4। उत्तर सी. 3। प्रश्न 16, total station के डेटा को प्रोसेस करने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर आमतौर पर प्रयोग किया जाता है? A AutoCAD, B Microsoft Word, C Excel, D Photoshop. Uttar A AutoCAD. प्रश्न 17, total station के संचालन में कौन सी बुनियादी आवश्यकता होती है? ए ऊर्जा स्रोत, बी लेजर तकनीक, सी डेटा लॉगिंग, डी सभी उपरोक्त। उत्तर डी सभी उपरोक्त। प्रश्न 18, total station का मापन कितनी दूरियों तक सटीक हो सकता है? A 100 metre, B 500 metre, C 1000 metre, D 5000 metre. Uttar D 5000 metre. प्रश्न 19, total station में किस प्रकार की बैटरी का उपयोग किया जाता है? A lead acid, B nitrogen, C lithium ion, D कोई नहीं। उत्तर सी लिथियम आयन।